Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ लेयर कट, फेदर कट, आप कोई भी नाम इसको दे सकते हैं। तो ये वीडियो जैसे मैंने कटिंग की है, बिल्कुल भी इसमें कट एडिट कुछ भी नहीं है। तो सबसे पहले हमने लगा दी है शीट। ये मैंने सोचा कि आपको भी सिखाया जाए कि जो लोग बाहर जाके नहीं सीख सकते हैं वो घर से आराम से इस वीडियो को देखेंगे और ये वाला कट सीख सकते हैं। अगर आप मेरे स्टेप से ही चलेंगे तो आपको बहुत इजी लगेगा, क्योंकि मैं काफ़ी इजी मेथड से आपको बताऊंगी कि किस तरह से इसे काटा जाता है। तो एक सुंदर सा कट आपको मिलेगा। ये देखिए हेयर्स हैं लॉन्ग अभी, और इसको शॉर्ट करने के लिए बोला गया मुझे। तो मैं एक लेंथ डिसाइड कर चुकी हूँ कि मुझे कितने शॉर्ट करने क्लाइंट के, उसके अकॉर्डिंग मैं इसे कट करके आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से हेयर्स में हम लेयर्स बना सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए, आपको बस मैं ये दिखा रही हूँ कि ब्रश और एक अच्छी कटिंग होनी चाहिए, और एक आप टेल कॉम रख सकते हैं जिससे आपको पार्टिंग करने में दिक्कत ना हो। अब मैंने हेयर्स को देखिए अच्छे से टैंगल्स इनके रिमूव कर रही हूँ ताकि कटिंग करने में हमें कोई भी परेशानी ना हो। हेयर्स को आप देख लीजिए अच्छे से, आपके हेयर वॉश होने चाहिए, ऑयल वगैरह नहीं होना चाहिए उसमें। तो कटिंग करते हैं स्टार्ट अब, क्योंकि टैंगल्स फ्री हो गए हमारे हेयर्स। हेयर्स को अच्छी तरह हम स्प्रे कर लेंगे कि सेवेंटी एट्टी परसेंट हेयर अच्छे से गीले हो जाए हमारे। तो उसके बाद बस कटिंग स्टार्ट करते हैं। आप मेरे मेथड, इसी मेथड से करेंगे तो इसी तरह आपको भी रिज़ल्ट मिलेगा, और मैं आपको बहुत इजी तरीके से बताने वाली हूँ, तो आप ध्यान से देखिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please like my video and subscribe my channel. तो मैंने एक लेंथ डिसाइड कर ली तो मैं उसे नीचे से ट्रिम कर दूँगी। उसमें कुछ नहीं करना है, बस आपको सीधे ही उन हेयर्स को काट देना है। कैंची मेक श्योर कि अच्छी हो, शार्प होनी चाहिए सीज़र आपकी। ये देखिए एक लेंथ हमने डिसाइड कर ली कि इससे ज़्यादा शॉर्ट नहीं करने। और अब मैं ईयर टू ईयर पार्टिंग निकाल के उनको आगे रख दूँगी। हमें क्योंकि अभी पीछे ही लेयर्स चाहिए, तो हमने जो फ्रंट कट देंगे वो आगे से देंगे, इसीलिए हमने ईयर पार्टिंग आगे रख दी है और ये पीछे हमने सारा बैक पोर्शन डिफरेंट अलग से कर लिया है। अब हमें कटिंग करने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि हमने पार्टिंग अलग कर चुके हैं।
इसी तरह अब हम सेंटर से अब उठाएँगे बालों को और इसको ऊपर सबसे टॉप पे ले जाएँगे, बिल्कुल सीधे हेयर्स को, मतलब समझ लो कि बिल्कुल ऊपर 90 डिग्री एंगल पे लेके जाकर इसको कट कर देंगे। ये मुझे आइडिया है, पहले मैंने इसकी लेंथ एक्चुअली मेजर कर ली है। अब उसको बिल्कुल ऊपर टॉप पे लेकर जाकर जो ऊपर नीचे हेयर्स दिख रहे होंगे उसको बिल्कुल इक्वल ट्रिम कर दूँगी। तो ये हमारी फर्स्ट लेयर आ चुकी है। इसको हम नीचे रखेंगे ना तो आप देखना कि आपको लेयर शो होंगी। ये देखिए, ये आ गया है फर्स्ट स्टेप। अब जो बाकी के लेयर्स बचे थे उसको भी धीरे धीरे हम लेयर्स को उठाते जाएँगे ऊपर की तरफ और उसको ट्रिम करते जाएँगे। बहुत इजी है कटिंग करना ये वाली, आप भी आप करेंगे ना तो आपको अच्छे से रिजल्ट मिलेगा। और अब आप, आप भी अपने क्लाइंट्स पे या किसी के ऊपर भी करते हैं तो इसी तरह से करेंगे तो बहुत अच्छे लेयर्स आते हैं। बाकी के और भी हेयर्स को पकड़ के आप इकट्ठे ऊपर ले जाएँगे फिर 90 डिग्री एंगल पर और इसको सबको इकट्ठे ज्वाइन करके आप ट्रिम कर देंगे। और इन लेयर्स को जब आप नीचे लेके आते हैं ना तो बहुत अच्छे लेयर्स मिलती हैं आपको। ये देखिए, लेंथ मैंने आपको बताया था कि नहीं जाएगी, बस क्या है कि इन बालों में आप लेयर्स आएँगे नीचे नीचे, जो कि आप रबर बैंड लगाएँ, पोनी टेल लगाएँ, बनाना क्लिप लगाएँ तो ये बहुत ही सुंदर खिल के आते हैं बाल। खास करके स्ट्रेट हेयर कटिंग्स पे तो ये बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि उनको एक नीचे बाउंस मिल जाता है। बाउंसी हेयर्स पे ये वाला कट ज़्यादा अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो ऑलरेडी काफ़ी फूले हुए होते हैं और उसमें लेयर्स अच्छे से शो भी नहीं हो रही होती। अच्छा, मैं तो बातों में लग गई। अब मैंने नेक्स्ट स्टेप और लेयर्स वैसे ही उठाई हैं और ऊपर ले जाके मैंने ट्रिम कर दिए, तो ये मुझे सारे में ही नीचे अब लेयर्स मिल चुके हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है, इसको दोबारा से कॉम करके इसी चीज़ को, प्रोसेस को अब हम रिपीट करेंगे कि जैसे हमने पहले उसको यू शेप में लिया था, अब इसको मैं वी शेप में लेके फिर इसको ऊपर लेके जाऊंगी और जो भी हेयर्स ऊपर नीचे मुझे ऊपर जाके दिखे हैं उनको मैं इक्वली कट कर दूंगी। ये देखिए, इसको इक्वली पार्ट में कट कर देना, कुछ नहीं करना है, ठीक है। लेयर्स हमें मिलती जाएंगी, बस ये कि दोबारा एक बार फिनिशिंग टच दिया जा रहा है, जिसमें ये देखो, ये आपको ये लेयर्स मिली ना कुछ, और इसको आप डायगनली कट कर दोगे। ट्रिम करते रहना, फिंगर्स पे रख के कुछ भी नहीं करना। बहुत सुंदर कट आएगा ये आपका, आपको काफ़ी सारी लेयर्स मिलने वाली है नीचे अगर आप इसी तरह काटेंगे तो। मेरा ये वीडियो बिल्कुल भी एडिट और कट नहीं है, पूरा ही मैंने इसको कटिंग पूरी रिकॉर्ड की हुई है। कटिंग करने से पहले हमें क्लाइंट पे शीट भी लगा देनी चाहिए ताकि कटिंग वाले हेयर्स क्लाइंट के ऊपर ना आए।
अब देखिए हमें को लग रहा है कि बैक वाली कटिंग इनफ हो गई है तो अब हम फ्रंट वाली लेयर कट कर रहे हैं। तो फ्रंट पे पहले अच्छे से शीट लगा लेते हैं, क्योंकि आगे वाले हेयर्स अभी लॉन्ग है। जो आपका फ्रंट लुक है ना, वो ये ईयर पार्टिंग से ही आता है। तो ईयर पार्टिंग वाले को अब हम स्प्रे करके थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और इसको जिस तरह से मैं पकड़ूँगी, इसी तरह से आप रख कर इसको कटिंग कर देना। उसको नीट एंड क्लीन कर कर अब उसको कॉम को हेड स्ट्रेट रख के बस अब स्ट्रेट ये नीचे से सारा हेयर चॉप कर देंगे। कैंची ऊपर की तरफ़ ले जाते हुए जो शेप आएगी बहुत सुंदर से अप एंड डाउन हेयर्स मतलब लेयर्स ही आएँगी ये फ्रंट की, जो कि बहुत सुंदर लगती है। अब इस साइड के रह गए थे, इस साइड के भी हेयर्स को ऐसे उठाएँगे, इनको क्या है हमें पीछे से करना होता है ये। तो अब मैं आपको दिखाने के लिए कैमरे को तो मैं चेयर को घुमाऊँगी और उस तरफ़ से लेयर्स काटूँगी। इसको भी आप इस साइड से बैक से ही पोजीशनिंग अच्छी बनती है और इस तरफ़ से हम ये हेयर्स को कट कर देंगे। है ना, बहुत सिंपल और बहुत अच्छा भी दिख रहा था। ऑलमोस्ट हमारा हेयर कट डन हो चुका है। अब हमें बस मैच करना है कि एक साइड के हेयर शॉर्ट लग रहे हैं, एक के लॉन्ग, तो इसको भी फ्रंट से हम हेड डाउन करके पूरे हेयर्स को अच्छे से अपने हाथों में पकड़ लेंगे। और मैंने इनके हेयर ज़्यादा शॉर्ट नहीं किए क्योंकि वो ज़्यादा शॉर्ट और नहीं करने थे, तो बस मैं यहाँ से ही अब थोड़ी सी चॉपिंग करके इक्वल कर दूँगी उन्हें, ताकि वो अप डाउन ना लगे और अच्छे से लुक क्रिएट हो जाए एक। ये बस मैंने यहाँ से कर दिया चॉप। और अब मैं आपको सारे हेयर्स दिखाऊँगी कि कितने अच्छे अच्छे सुंदर लेयर मिले हैं हमें। इसी तरह से ये हमारा कट फिनिश होता है। और इसको एक बार और फिनिशिंग देके इसको एक बार क्लियर कर लेंगे कि कोई हेयर एक्स्ट्रा हो तो उसको कट कर दें। तो लगा ना कितना सिंपल haircut था। आप भी अगर इसको सीज़र को चलाएंगे और ऐसे ही क्लाइंट के हेयर्स पे करते रहेंगे तो आपको भी डेफिनेटली ऐसे ही लुक मिल जाएगा। ये देखिए फ्रंट लुक मिल गया। अब इसकी आप पार्टिंग चेंज करो या जो मर्ज़ी कर रही हो, उसमें पीछे हम जो उसको सबको हेयर्स को ज्वाइन करते हैं तो पीछे से भी आप ट्रिम कर सकते हो, यू शेप दे सकते हो, वी शेप दे सकते हो। तो ये कटिंग हो गई हमारी फिनिश। कैसा लगा आपको ये कट, आप कमेंट में मेरे को ज़रूर बताना। And please like my video and subscribe my channel. Thank you so much. Bye bye.